Hi guys, welcome back to my channel. My name is Priyadogra and I'm back again with another video. आज की इस वीडियो में मैं लिकर आई हूँ आपके लिए इस रो की तरफ से एक नया कोर्स लाँच हो चुका है for all the students and working professional आप यहाँ पे apply कर सकते हैं इस course के लिए और at the end जब आप इस course को complete कर लेंगे इस रो की तरफ से आपको certification भी दी जाएगी so आज की इस वीडियो में मैं आपको complete detail देने वाली हूँ किस तरह का course है कैसे आप इसके लिए apply कर सकते हैं कोई भी registration fees यहाँ पे required नहीं है बहुत अच्छा course आपके लिए launch किया गया है इस रो के तरफ से आपको कोई course मिलता है that means आपको content भी बहुत ही अच्छा मिलने वाला है so सारी detail के लिए मैं आपको यही बोलूँगी इस वीडियो का इन तक जरूर देखिए so without wasting any time let's start the video before starting the video I would like to request all my viewers if you are new to my channel then please go and subscribe to it and don't forget to hit the bell icon so that you never miss an update also I'm active on my telegram channel and my whatsapp group so if you want to ask me anything related to free courses certification or anything related to your career then you can join me there so let's see today's course launch the details so link you will get in the description all the details I will give you in this video related to course details कैसे registration करनी है क्या schedule रहेगा आपका पूरा course curriculum कैसा रहेगा सारी details मैं आज आपको इस वीडियो में दूगी start करते हैं हमारे course की details के साथ so इससे related आपको यहाँ पर ब्रोशर मल जाएगा उससे पहले हम देख लेते हैं की course कौन सा है so course का नाम है a journey from GPS to mobile phone platform start होने वाला है March 1st से लेकि March 12 मतलब 12 days का यहाँ पे आपके पास जो है वो curriculum रहने वाला है किस तरह का course है उसके लिए आपको क्लिक करना है course प्रोशर पे जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके पास PDF टाउनलोड होके आजाएगी आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले आपको first page पे जो है वो IIRS के बारे में information दी गई है next में आप देख सकते हैं course के बारे में आपको details मिल जाएगी course के curriculum की बात करूँ यहाँ पे आपको GNSS technology के बारे में सिखाया जाएगा satellite based आपको यह navigation system पे काम करना चाहते हैं वो किसे कर सकते हैं applications क्या होती है geosciences के बारे में आपको बताया जाएगा atmospheric studies के बारे में बताया जाएगा geospatial technologies के बारे में बताया जाएगा तो आप अगर अपना future इस field में आगे बढ़ाना चाहते हैं सो मैं आपको यह बोलूँगे इस course के लिए आप enroll कर सकते हैं इस रो की तरफ से आपको opportunity दी जा रही है कि आप free of cost इनके course में enroll कर पाएंगे और साथी में आप यहाँ से certification में ले पाएंगे बात करते हैं course material की सो आपको यहाँ पे मिल रहे हैं lecture studies आपको यहाँ पे videos recorded lectures मिलने वाले हैं software मिलने वाले हैं जिस पे आप काम कर सकते हैं और e class आपकी यहाँ पे जो है वो आप इनके attend कर सकते हैं course fees की अगर मैं बात करूँ तो इसके लिए कोई भी fees यहाँ पे अभी तक नहीं मागी गई है absolutely free of cost आपका course है registration का link आपको मैं नीचे अलग से provide कर दूँगी या फिर आप brochure में भी registration का link यहाँ पे देख सकते हैं इस पे click करते हैं सीधे आपकी registration जो है वो खुल जाएगी मत करते हैं certification कैसे ले सकते हैं so certification दोनों लोगों के लिए हैं चाहिए working professional है, students है अगर आपके 70% से जादा आपकी attendance यहाँ पे रहती है so आपको यहाँ पे certification दे दिया जाता है बट याद रखिए registration बहुत ही limited यहाँ पे seats available है so registration के लिए मैं यही बोलूँगी जितनी जल्दी हो सके आप जाके यहाँ पे registration करवा लीजे मैं जानती हूँ course आपका 1st March से start हो रहा है but registration बहुत ही limited seats के लिए है और यहाँ पे जो भी पहले आएगा first come first serve basis पे यहाँ पे जो है वो registration सेलेक्ट होने वाली है बात करते हैं schedule कैसे रहेगा इस course का schedule में आप देख सकते हैं March 1st से लेके 5 तक आपके पास जो topics discuss होने वाले हैं उनके बारे में detail लिखी गई है timing भी लिखी गई है date भी लिखी गई है और 8 से 12 जो आपके पास topics discuss होने वाले हैं उसकी detail भी यहाँ पे लिखी गई है और timing भी आपके पास यहाँ पे दे दी गई है faculty के नाम भी आपके पास यहां पर mention कर दिये गए है so हम चलते हैं directly अब अपनी registration process में so आपके पास यहां पर online registration form का link है आप यहां पर सारी details note कर लीजे क्या-क्या details आपकी required रहेगी to fill up the registration form so start करते हैं हमारे step 1 के साथ step 1 में आपसे मांगा जा रहा है यह full name, email id, password यह आपका तब मांगा जाएगा अगर आपने अभी तक account नहीं create किया है अगर आपने account already create कर लिया है so आप directly यहां पर already register पर click करके अपना password और अपनी email id के साथ यहां पर login कर सकते हैं so अगर आपने अभी तक account नहीं create किया है इन details को fill करके आप register पर click कर सकते हैं उसके बाद जो आपसे यहां पर detail मांगी जाएगी that is your course name so course name आप यहां पर select कर सकते हैं एक ही course available है भी and mode of registration आप यहां पर देख सकते हैं दो तरह से कर सकते हैं इधर आप individually register कर सकते हैं या आप registration कर सकते हैं through IIRS Nodal Center so यहां पर आपका institute or organization का नाम impulsory होगा आप उसके थूरू registration करते हैं आपको यहां पर एक online examination भी देना पड़ेगा online examination के बाद आप यहां पर बहुत अराम से certification ले सकते हैं बढ़ अगर आप individually register करते हैं आप यहां पर eligible नहीं होते हैं online examination के लिए आपको सीधा यहां पर participation certificate दे दिया जाता है बात करते हैं prerequisites की so prerequisites आप यहां पर देख सकते हैं आपकी basic qualification मांगी जारी है basic knowledge किसमे हैं आपको so वो आप यहां पर select कर सकते हैं and how the course contents of the course will be useful to your professional career so वो आप यहां पर कुछ भी mention कर सकते हैं आपको click करना है next पे third step में आपसे मांगा जारा है आपका saluration, full name, Hindi में नाम आपका father's name, आपकी date of birth आपका gender क्या है, nationality क्या है आपका phone number क्या है आपकी city क्या है, आपकी country क्या है आपका state क्या है and आपके pin code और zip code यहां पर mention करने पड़ेंगे then after you can click on save and continue उसके बाद आपके पास जो details यहां पर आती है that is regarding your educational details so आपसे यहां पर पूछी जा रही है highest qualification, major subjects कह रहा है आपके board, institute, university के बारे में पूछा जा रहा है of course your year of passing so यह आप यहां पर enter कर सकते हैं then after आपसे जो यहां पर details बाद की जा रही है that is a professional documents जो आपके यहां पर required रहने वाले है so आपको मैं बता देती हूं कहके चीज़ है required है आपको अपना status बताना है पहले either you are working, self-employed और working professional or student so आपको यहां पर यह चीज़ मेंशन करनी होगी फिर आपको अपनी highest qualification बतानी है वो आप यहां पर लिख सकते है आपको अपना photo upload करना है आपको अपना ID proof upload करना है ID proof में भी आपके पास options लिए गए है passport, vodacard, pancard, pancard, अधारcard, government, employee ID वो भी आप enter कर सकते है और कोई अधर आपके पास यहां पर identification proof है वो भी आप enter कर सकते है save and continue करने के बाद यह आपका last process था यहां पर आपका जो है अब आपका preview आने वाला है आप देख सकते हैं आपके जितनी भी details आपने अभी तक अपनी application form में भरी है वो सारी की सारी आपको यहां पर preview के form में दिखा दी जाएगी आपको क्लिक करना है apply पे जैसे आप apply पे क्लिक करेंगे आपका जो है वो registration यहां पर हो जाएगी आपको यहां मेरी registration यहां पर हो चुकी है और मैं इस course के लिए apply कर चुके हूँ आपको भी मैं यही बोलूँगी जितनी जल्दी हो सके आप इस course के लिए apply कर लीजे और आपको बाकी की details regarding your session link और कैसे certification मिलेगा सारी चीज़ें आपको आपकी email id पे send कर दी जाएगी जो भी email id आपने use किये होगी during your registration process यह रहे इस course से related सारी details I hope आपको सारी चीज़ें clear हो गए होगी in case अगर आपको फिर भी कोई diot रह जाता है आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं आप मेरे साथ directly one to one connect कर सकते हैं मेरे whatsapp group पे और मेरे telegram channel पे जल्दी से जाएए link आपको नीचे description में मिल जाएगा आज की इस video में बस इतना ही अगर ऐसी videos और देखना चाहते हैं प्लीज मेरे channel को subscribe कीजे अगर पसंद आई हो video तो like और share जरूर कीजे so that's it for today thank you so much have a good day